रूपा जी, सोयाबीन में क्या लगता है आपको? सात हज़ार नौ सौ का लेवल तो एन सी डी एक्स पर पहले ही देख चुके हैं। यू एस सोयाबीन वायदा भी सोलह सौ सत्तर डॉलर के ऊपर सस्टेन है, लगातार तेजी है। रशिया यूक्रेन से सनफ्लावर ऑयल का इंपोर्ट रुक चुका है और जो ऑल्टरनेटिव्स के तौर पर C P O, refined soya oil और मस्टर्ड ऑयल के ऊपर सबकी नजरें हैं। ऐसे में भारत के लिए कितनी अपॉर्चुनिटीज हैं खाद्य तेलों में और क्या किसानों को यहां से कुछ फायदा मिल सकता है सोयाबीन में?
देखिए, अभी फिलहाल बाजारों में तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है क्योंकि इम्पोर्ट्स जो है अभी नहीं कर पा रहे हैं बहुत ज्यादा, जिसकी वजह से कीमतों में उछाल दर्ज किया जा रहा है और अल्टरनेटिव जो एडिबल्स हैं उनकी प्राइसेस के ऊपर इसका असर आता हुआ दिखाई दिया है।
जी हम्म
और ये जो तेजी है ये इस पर देखिए डबल डबल प्रॉफिट जो है वो हो सकता है कि खाद्य तेलों को आता हुआ दिखाई दे। एक तो रूस और यूक्रेन की लड़ाई की वजह से सपोर्ट आता दिखाई दे रहा है और दूसरा खुद की एडिबल ऑयल के अंदर अगर देखा जाए तो वर्ल्ड वाइड प्रोडक्शन के ऊपर भी इम्पैक्ट आया है, जिसकी वजह से कीमतें सपोर्ट लेती हुई दिखाई दे रही हैं। तो अभी के लिए फिलहाल बाजार तेजी की तरफ है और ये तेजी अभी फिलहाल शॉर्ट टर्म के लिए बनी रह सकती है। लॉन्ग टर्म बहुत ज्यादा लंबी तेजी हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ अभी शॉर्ट टर्म में मार्केट अपसाइड में रह सकता है। और सोयाबीन जहां तक एक्सपेक्टेड है आठ हजार से लेकर ऊपर में पिचासी सौ तक के आसपास भी सस्टेन करता हुआ नजर आ सकता है।
जी।